हलो वे असलाम लेकुब गाईज मैं एक बहुत ही important dispatch से related video upload कर रहा हूँ इस video को miss मत करना इसको शुरू से end तक देखना आप लोगों को बहुत फाइदा होगा specially for beginners ये video जो अभी dispatch में enter हुए है जिने basic information भी नहीं है ये जिनें थोड़ी बहुत information है इस video में आपको complete information मिलेगी तो इस video को miss मत करना इस video को end तक देखना आपको सारी information मिल जाएगी all in one solution है ये video इसमें A to Z सारी information है with document ये document मेरे पास काफी time से पढ़ा हुआ था और पता नहीं मुझे किसी ने share किया था उसने का कि खुरम भई मैंने एक पूरा method बनाया है मैं आपको share करता हूँ ये video ये document बहुत अच्छा था तो मेरे पास काफी दिनों से पढ़ा हुआ था और मैं खुद चाहरा था कि मैं इसको align करूँ align करके आप लोगों को सारी video में दिखाऊं और बताऊं लेकिन time नहीं मिल सका लेकिन आज weekend था Sunday free बैठा हुआ था तो मैंने सोचे चले एक video अफलोट करो क्योंकि बहुत से नहीं लोग अभी इस time मेरे subscriber भी बने है और मुझे follow भी कर रहे हैं तो उन्हें कुछ information नहीं है तो यह video बहुत help करेगी आप लोगों को बहुत helpful होगी इसको miss मत करना इसको पूरा watch करना है video start करते हैं इसको शुरू से end तक देखें So basically what dispatching companies do what we do we specialize in helping carriers to find the top paying freight loads for their trucks our dispatcher negotiate the highest trades and inform the carriers for option to make the final decision basically हमारे जो dispatching team होती है जो हमारे dispatchers होते हैं वो हमारे carriers के लिए बहतरीन अच्छे load option select करते हैं और select करके उन्हें share करते हैं और उन options में से वो कोई एक option select करते हैं carrier carrier select करता है और हो select करके हमें okay करता है तो हम उसके लिए वो load book करते हैं we help our carrier move more freight safely and cost effectively everyday in addition we bring a great deal more to the table than just dispatching we work with carrier as a partner to provide the tools they need to keep their trucks loaded and profitable हम carrier को basically हर तरह से support करते हैं उसको assist करते हैं हम basically उसके partner business partner भी होते हैं हम उसके assistant भी होते हैं हम उसे guide भी करते हैं हम उसे hot market cold market के बारे में बताते हैं हम उसको अच्छी loads के ही बारे में बताते हैं, आम उसके लिए लोड में भी बुक करते हैं, उसके पैमेंट सीलुशन भी बनाते हैं, अगर कहीं पैमेंट गोजए तो ब्रोकर से म्- Pill Jamion भी करते हैं, इसके कैयर सेटप भी बनाते हैं, Tudo local setup भी बनाते हैं, तो basically हम उसके सारी जो एक headache होती है न, वो हम ले लेते हैं, मतलब हम dispatcher, हम dispatcher ले लेते हैं, और जो carrier का काम होता है, वो adjust होता है, truck को drive करना, load को pick करना, load को drop करना, उसका काम नहीं होता, documentation का, payment से, या load book करना, वो सारे काम हमारे होते हैं, dispatching companies के होते हैं, type of equipments we work with, हम power only के साथ काम करते हैं, drive end के साथ काम करते हैं, reefer के साथ काम करते हैं, flatbed के साथ काम करते हैं, step deck के साथ काम करते हैं, और box truck के साथ काम करते हैं, और hot shot के साथ भी काम करते हैं, पहले लोग hot shot के साथ काम नहीं करते थे, लेकिन अब hot shot के साथ काम नहीं करते थे, लेकिन hot shot जो है वो एक box truck का weight carry करता है लेकिन उसके पीछे flatbed होता है और flatbed किसे कहते हैं मैंने पहले एक video upload की है कुछ दिन पहले tools details के बारे में उसमें truck के तमाम tools की update मुझूद है तो वहाँ पे आपको hot shot नजर आ जाएगा और categories of driver अब driver कितने category के होते हैं कितने types के driver होते हैं there are two type of drivers एक होते हैं long hauler जो long miles allowed in a day six six hundred miles 500 miles in a day चलने वाले जो होते हैं एक long hauler होते हैं और एक short hauler होते हैं तो उसमें एक driver होता है solo driver solo driver जो होता है वो अगर long haul पे जाएगा तो वो 500-600 miles जो है वो अराम से निकाल जाएगा एक दिन के अंदर और 50-55 miles in an hour यानि एक घंटे के अंदर वो 50-60 miles जो है वो easily travel कर लेगा दूसरी एक होता है driver वो होता है team driver team driver जो होता है न वो एक दिन के अंदर 24 घंटों के अदर मतलब एक दिन 24 घंटों को होता है तो 24 घंटों के अंदर अगर एक driver 600 miles चलाता है तो दूसरा driver जो है उसके साथ जो बैठा होता है जिसे हम team कहते हैं दूसरा driver जो होता है वो फिर 600 miles वो चलाता है मतलब truck continuous चलता रहता है और 24 घंटे के अंदर वो 1200 miles अराम से cover कर जाते हैं तो इसमें आगे लिखा है 50 to 55 miles in an hour ये वो ही speed मतलब ये truck की speed होती है basically कि इस speed पर truck चल रहा होता है और अगर वो 24 घंटों चलता रहे तो वो तक्रीबन 1200 miles जाके निकालेगा और 12 घंटों के अंदर वो तक्रीबन 500-600 miles निकालेगा solo driver जो होता है मतलब वो एक driver truck drive कर रहा है तो जाहरी सी बात है कि वो 600 miles चला लेगा और team driver मतलब दो driver एक truck को चला रहे हैं तो obviously फिर वो 600 miles को multiply कर लो 2 पे तो 1200 miles बन जाएगा वो फिर 12 घंटों के अंदर, sorry 24 घंटों के अंदर 1200 miles जो है वो truck आपका निकाल जाएगा basically इन drivers करना time होता है, इनकी log book में time चल रहा होता है, यह maximum 11 घंटे के drive कर सकते हैं, after 11 hour of drive इनको जो है 8-9 घंटों का rest चाहिए होता है according to US rules and laws क्योंके non-stop यह drive नहीं कर सकते हैं, अगर यह non-stop drive करते रहें, तो इनका चलान भी हो जाता है, और इनकी जो पीछे ELD device होती है, log book होती है, वो जो police वाले हैं, वो चेक कर लेते हैं, वहाँ पे highway पे, और वो truck रोग के सारा चेक करते हैं, और पर अच्छा खासा huge fine कर देते है तो अगर तो मतलब आपका एक driver होगा तो maximum 600 mile निकालेगा, तो driver होगे तो 1200 mile चला लेंगे, मतलब truck non-stop चलता रहेंगे, things required from the driver, हमें driver से basically क्या चाहिए होता है, copy of CDL, CDL मैंने पहले भी अपने terminologies की वीडियो से बताया था, कि copy of CDL के मतलब होता है commercial driver license, तो commercial driver license यह हमें driver से चा the permit to carry chemicals, यह किसी-किसी drivers के पास होते हैं, यह सब driver के पास यह hazmat permit नहीं होता, तो हमें basically driver से जो है, उसका बस CDL मतलब commercial driver license चाहिए होता है, और कुछ-कुछ drivers की identity वगएरा वो भी हम अपने पास record में रख लेते हैं, number 2 पे है truck and trailer number, हमें जो truck वो drive कर रहा होता है, और उसके लगा है, तो पीछे flatbed लगा है, driver लगा है, कुछ भी लगा है, तो truck का अपना एक number होगा, trailer का अपना एक number होगा, यह भी हमें require होता है driver से, तो driver से हमें अब दो चीज़े require है, एक CDL मतलब commercial driver license, number 2 truck or trailer number हमें चाहिए होता है, यह हम driver से ले लेते हैं, अच्छा जी, आगे क्य require होता है, ELD device, ELD device, an electronic logging device, is a piece of electronic hardware attached to a commercial motor vehicle engine to record driving hours, जैसा के मैंने थोड़ी दर पहले आप लोगों को बताया, कि इनकी 11 hours की maximum, इनकी capacity होती है, जिससे उपर यह नहीं चला सकते, तो 11 hours के बाद इने rest चाहिए होता है, जो solo driver होता है, यह होती है, ELD device, यह trucks के अंदर उनके dashboard में ल उनके GPR system हर चीस से connected होती है, तो यह उनको track भी कर रही होती है, यह उनके hours भी count कर रही होती है, तो यह ELD device हर truck में लगे होती है, और यह हर driver का data record कर रही होती है, तो driving hours of commercial drivers are typically regulated by a set of rules known as the hours of service in the United States, जैसा के मैंने बताया, कि उनके 11 hours fix होते हैं, इस उपर वो drive नहीं कर सकते, अ 11 गंटों के उपर जा के वो drive करता है, तो फिर उसको चलाना हो जाएगा, उसको fine होगा, और यह device उसको track कर रही होती है, इसको सार उसको data आ रहा होता है, और जैसे कि वो पकड़ा गया, तो उसको अच्छा खासा fine हो जाएगा, a driver has to take rest for a few hours to start driving again, in team drivers, the driver switch with their CDLs, जैसा मैंन ने बताया कि team driver में, दो driver होते हैं, एक driver के 11 गंटे पूरे होगे, तो वो rest करेगा, दूसरा driver जो पीछा rest कर रहा था, वो आगया आ जाएगा, वो drive करना शुरू कर देगा, commodities, commodities में रहते हैं, driving जो है, किसके लिए use होते है, basically clothing के लिए, furniture के लिए, electronics के लिए, household goods के लिए, ये drive and use होते है, reefer किसके लिए, meat के लिए, fresh fruit and vegetables के लिए, और number 3, medicines के लिए, flatbed किसके लिए, building and construction material के लिए, backhaws or cranes or locks के लिए, step deck किसके लिए होते है, building and construction material के लिए, backhaws on cranes and locks के लिए, box truck, the best freight uses for a box truck include less than truck load and freight type of LTL, parcel delivery, furniture hauling, food delivery, household goods and appliances, ये box truck में basically carry होते हैं, ये सारी चीज़ें मतलब dry van, reefer, flatbed, step deck, box truck में carry होते हैं, और हम hot shot भी चलाते हैं, hot shot पे बड़ अच्छा freight बनता है, long hauler, अगर hot shot मिल जाए, तो वो बड़ अच्छा कमा के देता है, hot shot के पीछे flatbed होता है, आगे vigo डाले लगे होते हैं, पाकिसान म payment, carriers get paid in 30 days, standard payment जो होती है, इसमें ये है, कि मतलब आपने एक broker से load उठा लिया, load उठाने के बाद, आप उसे कहें, जब आप load book करते हैं, तो carrier आपसे पूछता है, कि आपने कौन सी payment mode लेना है, तो उसमें अगर standard payment की तरफ आप जाते हैं, तो 30 दिन के बाद, आपको broker payment करेग आपके account में, जो के 95% carrier इसको avoid करते हैं, वो कहते हैं, हमें payment फौरी चाहिए, क्योंकि हमने डीजल दलवाना है, गाड़ी की maintenance, oil change, tunings, घर के खर्चे, expenses, उनका रहना, खाना, पीना, सब कुछ पैसों पर चल रहा होता है, तो वो standard payment पे नहीं जाते हैं, standard payment को 95% carrier avoid करते हैं, शुरू में charge करते हैं लेकिन अब ये कम हो गया, अब ये 3-4% पे हो चुका है, क्योंकि होता है, बिसिकली कि जल्दी पे करना, मतलब broker carrier को within 24 और 48 और 72 और 2 और 3 डेज में payment कर देता है, मतलब 1000 डॉलर का load हमने broker से book किया है, और जब हम broker का load drop कर देते हैं, तो broker एक दो दिन के अंदर हमारी payment अपने 3-4% commission जो के बन जाएगा 1000 डॉलर का almost 30-40 डॉलर वो अपने काटेगा और बाकी payment जो है, वो carrier के account में deposit कर देगा within 2-3 days, factoring company, factoring company basically financial institute होती है, ये सबसे best तरीका है payment लेने का, कुछ brokerage, कुछ के तकरीबन बहुत सारी brokerage है, जो factoring company से registered होती है, carrier भी factoring company से registered होता है, जब हम load book कर लेते हैं, load book करने के बाद, load हम drop करते हैं, drop करने के बाद, हम उसका POD proof of delivery और उसके तमाम चीज़ें, उसका bill of leading bowl और हम उसकी RC वगएरा, ये सब चीज़ें हम factoring company को send करते हैं, और हम कहते हैं कि हमने इस broker का, फ्लां broker का, ये load हमने book किया था और ये हमन load की total amount हमने जो उस broker का load book किया था, हमने 1000$ का, तो 1000$ वो जो factoring company है, वो हमें फौरी तोर पे carrier के अकॉन में deposit कर देती हैं, और उसका वो 2-3% charge करती है, मतला वो भी 20-30$ काटेगी और फौरी तोर payment कर देगी, तो 3 payments होती है, standard payment, quick pay, factoring company, factoring company को mostly 95% जो carrier है, वो factoring company को preference देते हैं, यह जड़ा safe way होता है payment लेने का, our services, negotiating top paying rates depends upon the market rate, the best rate we can get, number 2, our services mean dispatcher services, dispatching companies की जो services के हम क्या services देते हैं, हम हमारा क्या काम है, negotiating top paying rates मैंने बता दिया, set up paperwork, यहनी paperwork हम उसका सारा carrier करते है, agreement between broker and carrier liable to pay in damage, number 3, fax, email and documentation provide staff PTC when the driver is not in reach, जितनी ज़्यदा services आप दे सकते हैं, अपने carrier को एक dispatcher दे सकता है, वो देता है, फिर उस इसाफ़ से carrier और dispatcher की percentage भी decide होती है, मतलब एक dispatcher करता है कि मैं सिर्फ load book करूँगा, payment shipment के काम करवा दूँगा, आपको broker से payments करवा दूँगा, तो वो जो है ना अपना उसके लिए फ सारे बनाओगे, मेरे payments, paperwork भी सारे बनाओगे, मेरी पीछे factoring से, कुछ लोग हैं, ऐसे dispatching companies हैं, जो अपने carrier को full-fledged पूरी support कर रहे हैं, just like मतलब के honor सिर्फ मजे कर रहा होता है, वाँ कुरसी पे जूला जूल रहा होता है, अपने trucks की maintenance बगएरा, और oil change बगएरा देख रह बोकरेज और payments और पीछे factoring company, insurance, हर चीज़ बगएरा देख रही होती है, तो उसके साफ से फिर वो percentage भी charge करते हैं, ठीक है, तो ये services जो basically है, वो हम लोग provide करते हैं, carrier को, documents required from the carrier and by the broker at times, हमें जो carrier से documents चाहिए होते हैं, broker के लिए, वो MC authority, बहुत सो लोग का पता है, motor carrier authority होती ह W9 form for EIN, employer identification number, number 3, COI certificate of insurance, यानि जो carrier का truck होता है, उसके जिस company से insurance होती है, और कितनी amount के insurance होती है, उसका एक letter उसे मिलता है, insurance company के तरफ से, वो उसे हम मांगते हैं, notice of assignment from factoring company, जैसे मैंने बताया, factoring company क्या है, factoring company जो हमें payment करती है, within a day, 24 hour में जो payment करती है, अपने percentage काट के, तो उसका एक letter issue होता है, carrier को notice of assignment से कहते है, NOA वो हमें चाहिए होता है, और voided check, जो हमें चाहिए होता है, carrier से, carrier के personal account number का एक check होता है, वो उसका check हमें चाहिए होता है, उसका account number लिखा होता है, for quick pay, यानि suppose, अगर उस carrier की factoring company से registration नहीं है, तो फिर second payment mode होता है हमारे पास, कि हम broker ह कहीं है, कि हमें quick pay के through pay करें, और quick pay में broker हम से उस carrier का account number मागता है, वो account number हम उसको देते हैं, जिसमें उस account में वो payment transfer करता है, तो ये documents हमें carrier से चाहिए होता है, MC authority, MC authority का जो letter होता है ना, उसकी shape इस तरहां से होती है, मतलब जो MC authority letter आपको carrier share करेगा, वो इस तरहां का letter आपको share करेगा, इसमें दिखें, दर्म्यान में लिखा, certificate नीचे MC 0001, ये example, एक format है, ये MC letter का format ये होगा, आपको एक इस तरहां का letter मिलेगा, आपके carrier की तरफ से, motor carrier authority, given by the government to the carrier to carry out his, her business, ये मतलब MC letter की एक format दिखा रहा हो, तो जो new beginner है, उनके लिए चलो असानी है, कि इस तरहां क letter उन्हें carrier की तरफ से मिलेगा, second letter है, W9 form, W9 form request for taxpayer, this is to get the EIN number of the client we are working with, EIN is employer identification number, W9 form इस तरह का एक form होगा, ये दूसरा form, ये दूसरा paper होगा, जो आपको आपके carrier की तरफ से मिलेगा, जैसा मैंने भी उपर बताया आप लोगों को, अगर हम उपर आते हैं, तो यहां देखे ये देखें, ये मैंने आप लोगों को बताया था, MC letter, W9 form, COI, NOI, what you check, तो NOI, what you check, ये मैंने आपको 5 चीज़े बताई न, उसी में से ये नीचे वाला, ये MC letter है, MC authority, इस तरह का letter आप लोगों को मिलेगा, ये W9 form है, जो आपका carrier आपको share करेगा, ये documents आपका carrier आपको share करे 트realer and interchange insurance, ये letter होता है, ये letter का format आपको बताई दिखा रहूं, कि ये letter होता है, और ये letter आप लोगों को मिलता है, आपके carrier की तरफ से, आपके carrier से मिलता है, और जो मतलब आपके carrier को उसकी insurance company में दिया होता है, इस letter के अंदर उसके truck की detail और उसके तरick की एमंट की insurance, उसकी होते हैं उन्हें ट्रक के साथ अपने पीछे की commodity की एक value भी insured करवाई होती है अला ना करें उनका truck accident हो जाता है तो truck तो insurance company claim कर देगी लेकिन अगर truck कोई पीछे 10,000, 20,000, 50,000 dollar का load carry करके जा रहा है और उसका भी damage होता है नुकसान होता है तो कुछ insurance companies उस उस load का जो नुकसान है उसको भी cover करके देती है मतलब एक truck लगा है तो truck को भी वो claim करेंगी और उसके पीछे जो load carry था उसका भी वो claim देंगी तो यह होता है COI certificate insurance यह भी आपको आपका carrier आपका client देगा इसके पर mention होगा insurance company name, company address, agent dealing with our carrier और उसका contact number और insurance amount NOA, notice of assignment, notice of assignment from factoring company यह उसका fourth format है मतलब notice of assignment जो आपको factoring company के तरफ से मिलेगा मतलब factoring company के तरफ से carrier को मिलेगा और carrier ही आपको provide करेगा notice of assignment is given by factoring company like OTR, RTS OTR जो है यह US में काफी famous है factoring company से हम top companies में आती है उसके बाद RTS, thunder funding is factoring company is a financial institute which factors carrier's amount and pays them in 48 to 72 hours मतलब यह factoring company के तरफ से letter मिलता है carrier को और carrier आपको provide करता है तो यह सारे documents जो है आपको चाहिए होते हैं आपके carrier के तरफ से यह है voided check, यह एक format ऐसे dummy है कि मतलब अगर उसकी factoring company से registration नहीं हुई हुई और वो आपको NOA notice of assignment का letter नहीं देता तो फिर वो आपको देगा यह voided check और वैसे भी voided check दे देते हैं क्योंकि कुछ broker होते हैं वो factoring company से registered नहीं होते वो कहते हैं कि we can pay through only quick pay और standard payment पे हम आपको payment कर सकते हैं तो उसके लिए भी हमें voided check चाहिए होता है यह voided check है अब इसमें voided check के अंदर उसका नाम लिखा होता है और उसका account number लिए से उपर लिखा हुआ आ रहा है यह dummy है इसके उपर MC ढूनने ना लग जाना आप सारे लोग तो यह है कि उसका account number लिखा होता है तो यह voided check भी हमें चाहिए होता है अपने carrier की तरफ से यह है जी CDL Commercial Driver License तो यह license है इसमें मतलब आप देख सकते हैं कि हमें इस तरह का एक format का license जो हमें driver से मिलता है तो यह हम अपने driver से लेते हैं हमें driver के identity का पता होना चाहिए कि driver कौन है उसका नाम क्या है और उसके पास license है के नहीं है क्योंकि sometime broker आपको load दोने से पहले सारी information पूछते है क्या आपका driver CDL है या non CDL है तो हमें सारी information देनी पड़ती है Things you need to ask your carrier Dispatcher has to have a strong grip over his client carrier docs and details तो how old the MC is मतलब you need to ask your carrier आपको अपने carriers जो पूछना होता है How old the MC is Maximum weight he can carry Deadhead कितना वो लेके जाएगा Deadhead he can cover Type of doors कि उसके truck के पीछे doors rolling में है या sewing में है वो पूछना होता है Preference पूछनी होती है कि आपकी preference क्या है Lanes कौन सी लेना चाहते है आप long hauler है, short hauler है Accessories ही है तो ये चीज़ें आपने carrier से पूछनी होती है जब आप उसे mature करते हैं या उसे on board करते हैं या उसे आप deal final कर रहे होते हैं तो ये चीज़ें आपको उसे पूछनी होती है और आपको अपने carrier के तमाम चीज़ों के बारें पता होना चाहिए क्योंकि जब आप broker से load book करते हैं तो इस चीज़ें वो आप से पूछ सकता है और आपको सारी information होनी चाहिए Questions from the broker while booking the load What is the commodity, exact pickup location and time मतलब जब आप broker को call करते हैं और call करके आप उनसे load book करने के लिए बात करते हैं तो फिर उसमें आप उनसे पूछते हैं कि भाई, what is the commodity, exact pickup location time मतलब कहां से हमने pick करना है और pickup location उसकी क्या है और उसका exact pickup time क्या है drop of location and time कि कहां drop करना है और उसकी drop location कौन सी है उसका drop time क्या है weight कितना है कि वो commodity जो हम carry कर रहे हैं अब हमारे truck का weight है 10,000 LBS वो से ज़्यदा ना हो तो हमने weight भी confirm करना होता है और what is the current rate he is offering always negotiate for a higher rate जो भी current rate वो आपको offer करें वो कहते हैं जी 1.5 डलर पर mile हम box stock के आपको देंगे तो try to get at least 2 डॉलर पर mile आपने उनसे बहस करने negotiate करने कि 2 डॉलर पर mile आपको pay करें यानि वो आपको 500 मायल का आपने कोशिश करने कि 1000 डॉलर आपने उससे लेना है और maximum जितना आप ले सकते हैं उससे आपने लेना है questions broker will ask अब broker हिए आप से पूछेगा broker आप से पूछेगा tell me your MC number MC number वो लेके check करता है कि कितनी पुरानी MC है अगर तो new MC होगी शायद उसके requirement में meet ना करती हो तो वो मना कर देगा कि भाई new MC को मैं लोड नहीं देता और अगर old MC होगी होगेगा okay I can book a load for you ETA पूछेगा कि estimated time of arrival कि भाई आप कितनी दूर है और आपका truck का मेरे पास महुचेगा मेरे load pick कर सकता है estimated time of arrival बता दो क्या आने का time क्या है जो के आप अपने carrier से confirm करके broker को बताएंगे documents required to get paid अब documents जो आपने मतलब देने है broker को यानि मिसाल के तोर पर जो आपने load pick किया load pick करके आपने drop कर दिया drop करने के बाद आपने payment भी तो लेने हैं broker से तो broker से जो payment लेने हैं उसके लिए आपको कौन कुस documents चाहिए होते हैं rate confirmation जो आपको broker ने दिया होता है जब आपका load और deal broker से final होती है वो एक RC आपको देता rate confirmation वो rate confirmation आप broker को भेजेंगे या फिर factoring company को देंगे या फिर quick pay के लिए देंगे जो भी payment method आपका होगा उस rate confirmation के उपर rate लिखा होता है broker के तरफ से कि उसने आपको thousand dollar देना है तो वो देंगे bill of leading यानि जो आपने load जाके pick किया था तो वहाँ से एक आपको paper मिलता है bill of leading वो आपने उसके उपर वहाँ पिशे पर आपको sign करके देता है जी load मेरा pick हो गया और POD proof of delivery यानि जहां पर जाके आप load drop करते हैं वहाँ paper पर आप उसके sign लेते हैं उसके load आपने drop करते है receiving जिसे हम कहा लेते हैं normal लबज़ों में के आपको receiving मिल जाती है और NOA wanted check to get his payment अगर तो factoring है तो फिर NOA चाहिए होगा और अगर वो factoring नहीं है तो wanted check चाहिए होगा आपको quick pay के लिए ये सारे documents हम जो है हमें चाहिए होते हैं broker से payment लेने के लिए ये है जी rate confirmation का format ये rate confirmation का format है मतलब इस तरहां का एक letter rate confirmation जब आप broker से load book कर लेते हैं और load book करने के बाद आपको एक rate confirmation issue होता है rate कौन जो आपको issue होता है यही rate confirmation फिर आपने carrier को के send करना होता है कि भाई तरह load book हो गया इसके ओपर amount लिखी हुई है इसके ओपर पूरी instructions लिखी होती है कि commodity किया है कहां से pick करने है कि जाद ड्रॉप करने है तो सारी detail लिखी होती है और end में इसके main चीज़ होती है वो है freight मतलब price, charges जो आपने broker से लेने है वो भी इसके mention होते है यह rate confirmation हमें चाहिए होता है payment के लिए यह है जिए bill of leading bill of leading आपको मिलता है basically जब upload pick करते है उस पे documents carrier receives once the power unit truck is loaded with commodity जब आप अपने truck को मतलब आपका जो carrier है आपका जो customer है जब वो load carry कर लेता है तो उसको document receive होता है rate of commodities पे लिखी होती है pick up location, drop of location check in, check out, time यह दोनों चीज़ें इसके उपर मतलब mention होती है bill of leading आपको load carry करते हुए आपको यह bill of leading मिलता है POD, proof of delivery जब आप drop करते हैं तो फिर यह receiving मिलती है POD at this address to get paid यह signature shipper और receiver without this carrier cannot get paid अगर आपके POD के उपर आपके, मतलब POD, bill of leading अगर यह paper आप अपने carrier से नहीं लेते यह आपका carrier लेना भूल जाता है तो फिर उसको payment broker के तरफ से नहीं मिलेगी यापने load deliver किया है तो आपको उसके भी evidence चाहिए उसका भी आपको सबूत चाहिए और यह सारे सबूत आपने broker को submit कराने था कि भाई हमने तुमारा load pick भी किया drop भी किया, यह pick up अपना bowl है, bill of leading है यह proof है कि हमने load pick किया था यह POD है, यह proof of delivery है अपने load drop कर दिया था फिर आपको payment मिलेगी, अगर इसके उपर time in, time out, सब कुछ mention होता है अगर आप यह paper नहीं लेते हैं तो payment आपको नहीं मिलेगी freight guard, carrier, wars, nightmare यह carrier के लिए एक ड्राउना खाब होता है, क्योंकि freight guard जब लग जाए, तो MC के उपर एक धबा लग जाता है और फिर आगे आपको load बनला मुश्री जाते हैं और अच्छा खासा नुकसान भी होता है और अगर यह डिसकी भी गलती हो चाहिए एक dispatcher की गलती है चाहिए एक carrier की गलती है अगर यह लग जाए तो फिर बड़ा नुकसान है भाई यह आपने लोड बुक कर लिया लोड बुक करके आप पिकप में अभी आपके 3-4 घंटे पड़े है डू टू एनी रीजन आपने रुकरो कॉल की ट्रक खराब हो गया, कुछ भी हो गया, लोड कैंसल करना है तो कैंसल हो जाएगा लेकिन अगर बिलकुल लास्ट मुमेंट पे आके आप कहते हैं जी लोड कैंसल कर दो तो as a result of this, कैरियर MC will be कैरियर MC will be ran by this hit कैरियर won't be able to book any load for at least 90 days with any broker फ्रेड गाड लग जाए तो फिर आपको आगे लोड भी नहीं मिलते और आपको फ्रेड का ठटवाने के लिए फिर आपको भाग दोर करनी पड़ती है ब्रोकर की तरले मिनते या फिर FMC से को कॉल States, हुई service हम service देते हैं पूरे USA में यह USA का map होता है basically हमारी company में तो हर laptop पे यह map लगा होता है तो हमारी तो बलके company में भी यह पूरा USA का map लगा होता है तो यह इसके अंदर तमाम States के नाम लिखे हुए है तो हम तो भाई हर स्टेट में काम करते हैं